नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर आशीष पारिक। मैं शल्य तंत्र विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। इसके साथ ही मैं Jaipur में जनरल सर्जरी की प्रैक्टिस करता हूँ। इसके साथ ही मैं बच्चों को AIPGET, AMO इस प्रकार से जो कंपटीशन एग्जाम्स हैं उनकी कोचिंग भी करवाता हूँ। आप लोग मुझे मेरी बुक के माध्यम से भी जानते होंगे। पिछले कुछ समय से मैं ये ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि बच्चों का संहिता अध्ययन के प्रति जो उनकी रुचि है, इंटरेस्ट है, वो कम होता जा रहा है। कहीं ना कहीं टीचिंग एंड ट्रेनिंग भी जो है वो इससे प्रभावित हुई है। और मैं ये भी देख रहा हूँ कि आजकल बच्चों का ऑनलाइन क्लासेस के प्रति भी जो है वो इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है। जहाँ ऑनलाइन क्लासेस में उनको सिर्फ और सिर्फ ऑडियोज़ अवेलेबल होते हैं, कई बार उनके कॉन्सेप्ट्स वहाँ क्लियर नहीं हो पाते हैं। मेरे नज़र में इस प्रकार की जो ऑनलाइन क्लासेस हैं वो जस्ट फॉर्मेलिटीज़ हैं। तो इसी क्रम पर या इसी को ध्यान में रखते हुए मैं, मेरा ये प्रयास है कि मैं संहिता के जो भी लेक्चर्स हैं उनको मैं यूट्यूब पर आप लोगों के सामने रख सकूं। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये मेरा जो प्रयास है वो अच्छा लगेगा, ठीक है। और यहाँ अगर चरक संहिता, हम लोग शुरुआत जो है वो चरक संहिता सूत्र स्थान से करेंगे। और चरक संहिता के लिए जो सबसे फेमस बुक है काशीनाथ पांडे या गोरखनाथ चतुर्वेदी, ठीक है, यही मैं इस बुक के लिए जो है प्रयोग में लाऊंगा या प्रेफर करूंगा। इस बुक का जो अभी जो लेटेस्ट एडिशन जो है वो कंप्यूटराइज होकर आया है। पहले यही बुक जो है वो ग्रीन कलर में इस प्रकार से अवेलेबल थी। दोनों बुक सेम है, बस इसमें जो प्रिंट है वो पुराने ज़माने का प्रिंट है और जो ये प्रिंट है ये थोड़ा नए ज़माने का, ये कंप्यूटराइज प्रिंट है। परंतु इस वाली बुक में जो फॉन्ट है या जो ओरिजिनल जो टेक्स्ट हैं, ये मूल जो श्लोक हैं, उसमें बहुत सी गलतियां हैं। मैं कोशिश करूंगा कि जहां जहां गलतियां हैं वहां वहां उनको सुधार करवा सकूं। फिर भी आपको जो गलतियां हैं उनको आप अपने स्तर पे जो है सुधार करने के प्रयास कीजिएगा, इसको पूरी तरीके से करेक्ट नहीं माननी है। एक बात और भी इम्पॉर्टेंट है कि जितनी भी चरक संहिताएं हैं वो सभी एक समान होती हैं, इसमें कोई भी अंतर नहीं होता, ठीक है। मूल श्लोक सभी चरक संहिताओं में समान हैं, ध्यान रखिएगा। चाहे से वो रविदत्त त्रिपाठी वाली चरक संहिता है या आचार्य ब्रह्मानंद त्रिपाठी की चरक संहिता है या कोई और चरक संहिता है, किसी भी चरक संहिता के मूल श्लोकों में कोई फर्क नहीं है। इसलिए आ, आपके पास में अगर कोई बुक है, आप उससे पढ़ पढ़ चुके हैं तो उसको बदलना नहीं चाहिए। आप उसी बुक से पढ़िएगा, जो कुछ एक्स्ट्रा मैटर होगा वो आप वहाँ पर विमर्श में ऐड कर सकते हैं, किसी पेज पर नोट कर सकते हैं, अलग से उसको ऐड करके अपनी बुक में पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। आपको उसके लिए अपनी बुक को चेंज नहीं करना चाहिए। मैं देखता हूँ कि बहुत से जो कोचिंग वाले होते हैं वो सबसे पहले जाते हुए उनकी बुक को चेंज करवाते हैं अपने अकॉर्डिंग, उन बुक उनको कहते हैं कि आपने जो है सभी ने मतलब जो है एक यूनिफॉर्म हो जाएगा, सभी को आपने एक बुक करनी है। इसकी आवश्यकता नहीं है क्योंकि मूल श्लोक सभी बुक में सेम है। तो आप, आपके पास जो बुक है बस आपको उसको सही मानना है, जहाँ कुछ अलग मैटर है आप उसको अपनी बुक में ऐड करते जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ इस भ्रम से बच जाइएगा कि हाँ उसकी चरक अलग है, उस चरक से अलग मतलब जो है क्वेश्चंस आते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी बुक्स जो हैं वो सेम होती हैं, ठीक है। तो मेरा ये प्रयास है, चलिए शुरू करते हैं। चरक सूत्र स्थान अध्याय नंबर एक, दीर्घन जीवतीय अध्याय। हम लोग चरक सूत्र स्थान का अध्याय नंबर एक दीर्घन जीवतीय अध्याय की व्याख्या करेंगे, ठीक है। इसको समझने का प्रयास करेंगे। अगर आप सभी लोग संहिता अध्ययन में रुचि रखते हैं तो अपनी चरक संहिता में चैप्टर नंबर एक इसको ओपन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि तभी आपको ये चैप्टर समझ में आने वाला है। अगर आप लोग डायरेक्ट वीडियो देख के समझने की कोशिश करेंगे तो समझ में नहीं आएगा। जहाँ जहाँ इंपॉर्टेंट है मैं वहाँ आपको बताऊंगा, आपने उसको मार्क करना है। ऑलरेडी मैंने इस पर मार्क कर रखा है, ठीक है, मैंने पीडीएफ में यहाँ पर शेयर कर भी रहा हूँ। और जो कुछ विमर्श में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, अगर आपके विमर्श में हैं तो आप वहाँ पर उसको ऐड कर लीजिएगा, और अगर नहीं है तो आप उसको लिख लीजिएगा। कुछ बड़ा टॉपिक है, कुछ बड़ा मैटर है, उसे आप कॉपी में ऐड कर लीजिएगा, तत्पश्चात आप उसको अपनी चरक संहिता में पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपको डेफिनेटली संहिता अध्ययन में मज़ा आने वाला है। सबसे पहले हम लोग चरक संहिता का कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ देखते हैं कि चरक संहिता का ही एक सिनोनिम है अग्निवेश तंत्र, ठीक है। चरक संहिता का ही ये एक सिनोनिम है अग्निवेश तंत्र। इसके उपदेष्टा हैं आचार्य पुनर्वसु आत्रेय, ठीक है, उपदेष्टा, ठीक है, याद रखिएगा, वर्ड याद रखिएगा, उपदेष्टा। चरक संहिता के उपदेष्टा हैं पुनर्वसु आत्रेय। ये अत्रि ऋषि के पुत्र हैं एवं उन्हीं के शिष्य भी कहे गए हैं। अत्रि के पुत्र हैं एवं अत्रि के ही शिष्य भी हैं। तंत्रकर्ता की बात करते हैं तो ये है अग्निवेश, ठीक है। अग्निवेश ने ही चरक संहिता को सूत्र रूप में लिखा है। नेक्स्ट है संपूरक। संपूरक का मतलब हो गया अनुपलब्ध की पूर्ति, मतलब ऐसे चैप्टर्स जो कि समय के प्रभाव से उपलब्ध नहीं थे या खंडित हो गए थे, ठीक है, नष्ट हो गए थे, उनकी पूर्ति की आचार्य दृढ़बल ने। ये कपिल बल के पुत्र हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, हिस्ट्री में बड़ा इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं। दृढ़बल हैं और दृढ़बल जो है कपिल बल के पुत्र हैं। नेक्स्ट है प्रतिसंस्कर्ता, ठीक है, भाष्यकार भी यह कहा गया, इन्होंने इसकी क्या डिटेल की है, तो ये है आचार्य चरक। तो आचार्य जो चरक हैं वो विशुद्ध के पुत्र हैं एवं वैशंपायन के शिष्य हैं। आचार्य चरक विशुद्ध के पुत्र हैं एवं वैशंपायन के शिष्य हैं एवं राजा कनिष्क के दरबार में राजवैद्य हैं, ठीक है। तो याद रहेगा, तंत्रकर्ता, अग्निवेश, संपूरक या अनुपलब्ध की पूर्ति है दृढ़बल, ये कपिल बल के पुत्र हैं। नेक्स्ट है प्रतिसंस्कर्ता, मतलब जो कि है भाष्यकार, और ये है आचार्य चरक। फिर नेक्स्ट है आचार्य गंगाधर राय, ठीक है। आचार्य गंगाधर राय ने चरक संहिता पर एक टीका मतलब कमेंट्री लिखी है, उसका नाम है जल्प कल्प तरु। ये बड़ी बहुत ही सब सबसे बड़ी जो टीका है चरक संहिता पे वो जल्प कल्प तरु ही है, ठीक है। काफी इन्होंने इस पर डिटेल की है आचार्य गंगाधर राय ने जल्प कल्प तरु। उन्होंने चरक संहिता को एक उपाधि दी है अखिल शास्त्र विद्या कल्पद्रुम, ये वर्ड याद रखिएगा, अखिल शास्त्र विद्या कल्पद्रुम। एग्जाम में पूछ लेते हैं कि अखिल शास्त्र विद्या कल्पद्रुम किसकी उपाधि है, तो मतलब चरक संहिता की उपाधि है। किसने दी है, तो आचार्य गंगाधर राय ने दी है, ठीक है। तो ये यहाँ से जो है इसका बेसिक इंट्रोडक्शन बनता है, ठीक है। बड़ी फेमस जो कमेंट्री है चरक पर वो है आचार्य चक्रपाणि के द्वारा, ठीक है, और इसका नाम है आयुर्वेद दीपिका, आयुर्वेद दीपिका। तो ये भी आप जानते ही हैं, बहुत सी बार आप लोगों ने इसके रेफरेंस वगैरह पढ़े भी होंगे। चलिए शुरू करते हैं चैप्टर नंबर एक। तो यहाँ जो संहिता का जो फर्स्ट शुरू होता है, अथा तो दीर्घं जीवत्यम अध्यायम व्याख्यास्यामः। तो कई बार पूछ लेते हैं कि चरक संहिता का जो फर्स्ट जो शब्द है वो क्या है। संहिता का प्रथम शब्द है अथ, और अथ जो शब्द है वो मंगलकारी होता है, मंगलकारी, याद रखिएगा। इसलिए संहिता का जो प्रथम शब्द है वो है अथ, ठीक है। फिर ये क्वेश्चन पूछा गया था एक बार एग्जाम में, पीजी में क्वेश्चन पूछा गया है, अथा तो दीर्घं जीवतिम अध्याय व्याख्यास्यामः। तो ये जो पद है वो अष्टपदात्मक है, ठीक है। <clears throat> इसमें इसकी मात्राएं भी काउंट की गई हैं, आपने इसका डिटेल में नहीं जाना, ये क्वेश्चन एक बार पूछ चुके हैं, हो सकता है दोबारा इस क्वेश्चन को रिपीट कर ले, इसलिए आपने ध्यान रखना है। अदरवाइज ये क्या है, व्याकरण के दृष्टिकोण से ये क्वेश्चन पूछा गया है, हालांकि दोबारा इसके पूछे जाने की संभावनाएं कम है, क्योंकि जनरली हमारी आजकल की ट्रेनिंग इस प्रकार से नहीं है कि हमारा जो व्याकरण का इतना डीप नॉलेज हो। नेक्स्ट है, जैसे हमने पढ़ा अथातो दीर्घं जीवत्यम अध्याय व्याख्यास्याम, उसी प्रकार से लाइन आती है अथातो धर्म व्याख्यास्याम। तो ये जो लाइन है वो वैशेषिक दर्शन की लाइन है, ठीक है। तो अथातो धर्म व्याख्यास्याम ये है वैशेषिक दर्शन, और अथातो दीर्घं जीवत्यम अध्याय व्याख्यास्याम ये है चरक संहिता के लिए। नेक्स्ट आप यहाँ नोट कर लीजिएगा, चक्रपाणि ने काकदंत परीक्षा बताई है अध्याय नंबर एक में। तो काकदंत परीक्षा मतलब कौवे के दांत गिनने के बारे में। तो ये क्या है, शास्त्र की निष्प्रयोजनता के संदर्भ में आती है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। काकदंत परीक्षा शास्त्र की निष्प्रयोजनता को ये रिवील करती है, ठीक है, क्योंकि कौवे के दांत बैठ के गिन रहे हो, आपकी मेहनत लग रही है तो सब वेस्ट हो जाएगी, उसका कोई यूज नहीं है। तो काकदंत परीक्षा आचार्य चक्रपाणि ने बताई है शास्त्र की निष्प्रयोजनता के संदर्भ में। फिर हम देखते हैं विमर्श में आप देखेंगे तो इस संहिता में सूत्र स्थान में जो है ना चार प्रकार के सूत्रों का निर्देश मिलता है, ठीक है। पहला हो गया गुरु सूत्र, दूसरा हो गया शिष्य सूत्र, तीसरा हो गया प्रतिसंस्कृत सूत्र और चौथा हो गया एकीय सूत्र, ठीक है। तो ये चार प्रकार के सूत्र हैं, तो इसे कहते हैं चतुर्विध सूत्र। ये आचार्य चक्रपाणि ने भी बताए हैं और आचार्य डलहण ने भी बताए हैं, तो ये आपने दोनों को ही ध्यान रखना है। नेक्स्ट आप कहीं नोट कर सकते हैं अनुबंध चतुष्टय। अनुबंध चतुष्टय क्या होता है? अभिधेय, प्रयोजन, संबंध और अधिकारी, ठीक है। अनुबंध चतुष्टय का मतलब हो गया चार चीजें हैं, अभिधेय, प्रयोजन, संबंध एवं अधिकारी। नेक्स्ट हम देखते हैं आयुर्वेद का अवतरण। तो यहाँ बड़े कुछ पर्याय आएंगे, उन पर्यायों को आपको ध्यान रखना है। जैसे दीर्घम जीवितम अन्वीक्षण, मतलब दीर्घ जीव, दीर्घ जीवन की इच्छा रखने से आचार्य जो भारद्वाज हैं वो उपागमत गए किसके पास? इंद्र के पास में। फिर बड़ा आता है उग्र तपा, ठीक है, ये मुग्र तपा मतलब उग्र तपा है। तो उग्र तपा जो वर्ड है वो आचार्य भारद्वाज के लिए प्रयोग में लाया जाता है, जबकि याद रखिएगा दीर्घ तपा वर्ड जो है धन्वंतरी के लिए काम में लिया जाता है। उग्र तपा भारद्वाज, जबकि द से दीर्घ, द से धन्वंतरी, ऐसे आप याद करने के हिसाब से याद कर सकते हैं। तो उग्र तपा भारद्वाज, दीर्घ तपा धन्वंतरी। बुद्धवा शरण्यम अमरेश्वरम, अमर माने होता है देवता और उनका ईश्वर, देवताओं का ईश्वर कौन? इंद्र। तो दीर्घ जीवन, दीर्घ जीवन की इच्छा रखने ते, रखने के लिए या रख, रखने के कारण जो भारद्वाज ऋषि हैं वो इंद्र के पास में आयुर्वेद के ज्ञान के लिए गए थे।
अभी उसकी डिटेल पूरी आने वाली है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो आयुर्वेद का जो अवतरण है वो कैसे है। सबसे पहले ज्ञान जो था आयुर्वेद का वो ब्रह्मा जी को हुआ, ब्रह्मणा। उन्होंने दक्ष प्रजापति को अपना ये जो नॉलेज है वो प्रदान किया। उसके बाद में दक्ष प्रजापति ने ये ज्ञान किसको दिया? अश्विनौ। देखो यहाँ पर द्विवचन का प्रयोग है, इसका मतलब ये अश्विनी कुमार दो हैं और ये क्या हैं? ये ट्विंस हैं। अश्विनी कुमार दो भाई हैं जो कि ट्विंस हैं। अश्विभ्याम भगवान शक्र, शक्र वापस से इंद्र का पर्याय है, शक्र, ठीक है, जो शक्र है वो इंद्र का पर्याय है। अश्विनी कुमारों ने इंद्र को ये आयुर्वेद का ज्ञान दिया। और फिर ऋषि प्रोक्तो भरद्वाज ततम तस्मात् शक्रम उपागमत, इसी प्रकार से ऋषियों के द्वारा प्रेरित करने से, ठीक है, भरद्वाज ऋषि शक्र माने इंद्र के पास में गए आयुर्वेद के ज्ञान को प्राप्त करने के लिए। इसके पश्चात हम लोग श्लोक नंबर सेवन को देखते हैं। यहाँ कहते हैं आचार्य भूतेषु, भूतेषु मतलब का, भूत का जो मतलब होता है वो होता है प्राणी, मतलब ह्यूमन बींग्स, मनुष्य। तो भूतेषु अनुक्रोशम, अनुक्रोश का मतलब होता है अनुकंपा या दया। तो प्राणी मात्र पर दया करने के लिए ही आचार्यों ने आयुर्वेद का उपदेश किया, ठीक है। भूतेषु अनुक्रोशम पार्श्वे हिमवतः शुभे, ठीक है। तो ये इस चैप्टर में जो मीटिंग हो रही है वो हो रही है पार्श्वे हिमवतः शुभे, मतलब हिमालय के साइड में, मतलब हिमालय के पास कोई मीटिंग स्पेस रहा होगा तो वहां पर ये, तो ये जो रेफरेंस है वो है चरक सूत्र एक का। सेम वर्ड्स अगर हम देखते हैं तो हिमवतः पार्श्वे, केवल सीक्वेंस चेंज किया है, मीनिंग सेम है। तो ये मीटिंग कहाँ होती है? अतिसार में। पुण्य हिमवतः पार्श्वे, तो इस प्रकार की जो मीटिंग होती है वो होती है योनि व्यापद में। तो आपने यहाँ पर इन वर्ड्स को पकड़ना सीखना है। तो हिमवतः पार्श्वे अतिसार में है, पुण्य हिमवतः पार्श्वे योनि व्यापद में है, पार्श्वे हिमवतः शुभे चरक सूत्र एक में है। तो आप जैसे जैसे संहिता पढ़ते रहेंगे आपको खुद को मालूम चलने लग जाएगा कि हाँ ये वर्ड्स जो हैं पहले आपने कहीं देख रखे हैं। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट है, इनको है ना आइडेंटिफाई करना आप, आपको आना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं कि यहाँ जो मीटिंग हुई है या संभाषा हुई है वहाँ कौन कौन से आचार्य हैं। तो जैसे आत्रेय भी हैं और भिक्षु आत्रेय भी हैं। कुछ लोग है ना इनकी पूरी संख्या गिनाते हैं कि इनकी संख्या कोई काम की नहीं, क्योंकि आचार्य ने कोई संख्या नहीं बताई। बहुत से कोचिंग्स वगैरह में भी इनकी संख्या को बता, बताते हैं, याद करने के लिए बोलते हैं, कोई भी उनकी इंपॉर्टेंस नहीं है। मारीच काश्यप, ठीक है, मारीच काश्यप भी यहाँ पर ऋषि हैं। ब्रह्म ज्ञानस्य निधियो दमस्य नियमस्य च, ठीक है, और जितने भी ये ऋषि थे वो ब्रह्म ज्ञान से युक्त थे, दम और नियम से युक्त थे। तपस तेजसा दीप्ता हूयमाना इवाग्नय, वो इस प्रकार दूर से ऐसा दिखाई दे रहे जैसे कोई अग्नि प्रज्वलित हो रही है, अग्नि जलाई मतलब जल रही है, कोई दीपक जल रहे हैं। तो ये जो आचार्य हैं वो अपने तेज से, तपस, क्योंकि तपस्या के तेज से दीप्त मतलब जलते हुए दिखाई दे रहे हैं दूर से, जिस प्रकार से हूयमाना इवाग्नि, जिस प्रकार से कोई अग्नि जलती हुई दिखाई देती है, तो ये इतने आ, मतलब इनके इनमें इतना ज्ञान है, तब तब का जो है तेज है इनमें। नेक्स्ट हम जैसे अभी हम लोग चरक संहिता का अवतरण देखा, आयुर्वेद का अवतरण, उसी प्रकार से हम लोग अन्य संहिताओं का भी यहाँ पर कंपेरेटिवली अवतरण की जो है चर्चा करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं तो आयुर्वेद का जो अवतरण है वो चरक संहिता में कैसा है कि सबसे पहले ज्ञान ब्रह्मा जी को हुआ, देन दक्ष प्रजापति को, फिर अश्विनी कुमारों को, फिर इंद्र को और भारद्वाज को। भारद्वाज से अन्य ऋषियों को उसका ज्ञान हुआ। सेम सुश्रुत संहिता में है, बस जैसे ब्रह्मा जी हैं, दक्ष प्रजापति हैं, अश्विनी कुमार हैं, इंद्र, यहाँ तक सेम है। उसके बाद में भरद्वाज के स्थान पर यहाँ पर धन्वंतरी को उन्होंने रिप्लेस किया, अदरवाइज सब कुछ सेम है। शिष्यगण मतलब सुश्रुत आदि उनके शिष्य जो हैं उन्होंने उनसे ज्ञान प्राप्त किया। नेक्स्ट हम देखते हैं कि अष्टांग हृदय का क्या है, तो सेम है, ब्रह्मा जी, फिर दक्ष प्रजापति, अश्विनी कुमार, इंद्र, यहाँ तक सभी आचार्यों का सेम है, ठीक है। उसके बाद इंद्र से सीधे ही अत्रिपुत्र मतलब पुनर्वसु आत्रेय आदि ऋषियों ने ज्ञान प्राप्त किया, मतलब भारद्वाज के इन्होंने रिप्लेस कर दिया। भारद्वाज को जो है अष्टांग हृदय जो लघु वाग्भट है उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। अष्टांग संग्रह की बात करते हैं तो ब्रह्मा जी, फिर दक्ष प्रजापति, अश्विनी कुमार, इंद्र, यहाँ तक तो सेम ही है। उसके बाद में आचार्य पुनर्वसु आत्रेय के नेतृत्व में धन्वंतरी, भारद्वाज, निमि, काश्यप, कश्यप, आलम्बायन आदि ऋषि जो है उनके नेतृत्व में इंद्र के पास में इस ज्ञान को प्राप्त करने के लिए गए थे। जबकि चरक में आता है कि भारद्वाज ऋषि गए थे, परंतु अष्टांग संग्रह के अनुसार जो है इंद्र के पास में जो उनके लीडर थे वो हैं पुनर्वसु आत्रेय, और उनके साथ साथ धन्वंतरी, भरद्वाज, निमि, काश्यप, कश्यप, आलम्बायन, ये सभी ऋषि उनके पास में गए थे। तो क्वेश्चन एक बार एग्जाम में पूछा गया था कि इंद्र से सीधे ही पुनर्वसु आत्रेय आदि या अत्रिपुत्र आदि ने ज्ञान प्राप्त किया, किसके अकॉर्डिंग? तो वह है अष्टांग हृदय के अकॉर्डिंग। तो ये चारों जो आचार्य हैं उनका कंपेरेटिवली आयुर्वेद अवतरण था। इसको आप लोग एक बुक में या एक पेज पे नोट कर लीजिएगा और बाद में इसको अपनी बुक में पेस्ट कर लेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं धर्म अर्थ काम मोक्षाणाम आरोग्यम मूलम उत्तमम। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रेफरेंस बनता है। इस जो हमारे जो धर्म अर्थ काम मोक्षाणाम, ये आरोग्य का मूल है, ठीक है। नेक्स्ट है रोगास्तस्य भर्तार श्रेतो जीवित श्रेयसो जीवितस्य च। इस जीवन का श्रेय भी क्या है? रोगों से मुक्ति होना या रोगों को दूर करना ही इस जीवन का श्रेय भी कहा जाता है, ठीक है। इसलिए इन ऋषियों ने अपने जो दिव्य दृष्टि से, है ना, ज्ञान चक्षुओं से क्या देखा? शक्रम ददृशु ध्यान चक्षुषा, उन्होंने ऋषियों ने ध्यान लगाया, ददृशु मैंने देखा कि इसके लिए जो सबसे सूटेबल पर्सन है वो है शक्र माने इंद्र।
अमर प्रभु भी इंद्र का ही पर्याय है, अमर प्रभु। शक्र भी इंद्र हैं, अमर प्रभु भी इंद्र हैं। तो ऋषियों ने देखा कि आयुर्वेद का जो ज्ञान है वो इंद्र को है और इंद्र सबसे सूटेबल पर्सन है जो कि हमें वो ज्ञान दे सकते हैं, इसलिए उन्होंने भारद्वाज ऋषि को इसके लिए प्रिपेयर किया, तैयार किया। सहस्राक्ष मतलब जिसकी हजार आँखें हों, सहस्राक्ष भी कौन है? इंद्र। तो यहाँ पर इंद्र के बहुत सारे पर्याय हैं। तो सहस्राक्ष भवन मतलब क्या हो गया? इंद्र का घर मतलब स्वर्ग। तो स्वर्ग में कौन जाएगा? शचीपति। शची इंद्र की पत्नी का नाम है, तो शचीपति मतलब हो गया इंद्र। <clears throat> बलहंतार, बल एक राक्षस है, उस राक्षस का वध इंद्र ने किया, इसलिए इंद्र का एक पर्याय बलहंतार भी है। ठीक है, बल नामक राक्षस को मारने के कारण ही इंद्र को बलहंतार भी कहा जाता है। और जब आचार्य जो भारद्वाज हैं वो इंद्र के पास पहुँचते हैं, उन्होंने क्या देखा? इंद्र कैसे दिखाई दे रहे हैं? दीप्यमानम इव अनलम, जिस प्रकार दीपक जलते हैं और जिस प्रकार अनल माने अग्नि जो है वो जलती हुई दिखाई देती है। सेम हिंदी में देखते हैं सेम मीनिंग निकलता है, हुए माना इवाग्नय, परंतु ये लाइन है महर्षि के लिए और दीप्यमानम इव अनलम यह है इंद्र के लिए। गलती नहीं करनी है, हिंदी में दोनों ही लाइन का मतलब सेम निकलता है। हुय माना इवाग्नय का मतलब है महर्षि के लिए जाएगी लाइन ना, जबकि दीप्यमानम इव अनलम लाइन जाएगी इंद्र के लिए। सुरेश्वरम, सुर माने देवता और देवताओं के ईश्वर कौन? इंद्र। ये सभी इंद्र के सिनोनिम्स हैं। अमर प्रभु भी इंद्र हैं, शतक्रतु भी इंद्र हैं। फिर इंद्र ने कैसा ज्ञान दिया? पदई अल्पई मतिम बुद्धवा विपुलाम परम ऋषि। पदई अल्पमतिम, ठीक है, देखो ये हम सोचते हैं ना इसको वर्ड को अल्पमति वर्ड नहीं है, ये पदई अल्पई वर्ड आएगा और जो मति है वो वर्ड जुड़ेगा विपुला के साथ में, कि इंद्र ने भारद्वाज को विपुल मति जाना, अल्पमति नहीं जाना। आचार्य ने थोड़ा संस्कृत में देखिएगा, यहाँ पर जब अन्वय करेंगे तभी आप इसका जो एग्जैक्ट मीनिंग वो निकाल पाएँगे। तो हम देखते हैं अल्पमति, अल्पमति नहीं है, ये अल्प वर्ड पद के साथ जुड़ा हुआ है, जबकि मति का जुड़ेगा विपुल के साथ में। तो इंद्र ने आचार्य भारद्वाज को बुद्धिमान समझा, विपुल मति वाला, मति माने बुद्धि, तो उन्होंने समझा कि ये तो टैलेंटेड हैं, विपुल मति वाले हैं, इसलिए उन्होंने अल्प पद मतलब शॉर्ट, ठीक है, बहुत ही शॉर्ट के अंदर अल्प अल्प पद मतलब बिल्कुल सूत्र रूप में उन्होंने उनको परम ऋषि को मतलब भारद्वाज ऋषि को इसका उपदेश किया। फिर भारद्वाज ने क्या किया, आगे है हेतुलिंग औषध ज्ञानम, ठीक है, हेतु लिंग और औषध ज्ञानम स्वस्थ आतुर परायणम, ये श्लोक भी आप लोगों ने याद किया होगा, इसका रेफरेंस भी आप लोगों को देखना है। त्रिसूत्रम शाश्वतम पुण्यम बुबुधे यम पितामह, तो बुबुधे वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा गया है। बुबुधे का मतलब क्या होता है? आचार्य चक्रपाणि के अनुसार न कृत्वान, जिसका कभी किसी ने निर्माण नहीं किया। तो आयुर्वेद जो है वो कैसा है?
शाश्वत है। मतलब न कृतवान मतलब होता है शाश्वत। आयुर्वेद पूरी तरीके से शाश्वत है। इसका निर्माण किसी ने नहीं किया, इसका उपदेश किया है आचार्यों ने, ब्रह्मा जी ने किया, दक्ष प्रजापति को, फिर आगे चलता गया अश्विनी कुमारों को इंद्र के पास, परंतु इसका निर्माण किसी ने नहीं किया। तो ना कृतवान बुबुधे, और पितामह वर्ड आता है ब्रह्मा जी के लिए, ठीक है। तो ये त्रिसूत्र है, शाश्वत है। तो त्रिसूत्र क्या हो गया? हेतु लिंग औषध। तो त्रिसूत्र है हेतु लिंग औषध, याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। हेतु लिंग औषध ही त्रिसूत्र है। आगे हम लोग इसको और डिटेल में देखने वाले हैं। सो अनंत पारम त्रिस्कंधम, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ड आता है अनंत पारम। तो ये जो पार शब्द है, आचार्य चक्रपाणि ने आयुर्वेद दीपिका जो कमेंट्री है, टीका है, उसमें पार शब्द की व्याख्या करने हेतु गो बलि वर्ध न्याय का प्रयोग किया है। ये भी एक बार देख लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा गया है। हालांकि ये बहुत डिटेल हो जाता है चक्रपाणि के जो न्याय है इनको समझना, ठीक है। ये पीजी लेवल के क्वेश्चन है, पर फिर भी कई बार ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं कि कम से कम कि न्याय का जो है रेफरेंस जो है वो कहाँ कहाँ आता है। मैं कोशिश करूंगा कि जहां जहां पर चक्रपाणि ने इंपॉर्टेंट न्याय बताए हैं मैं उनका रेफरेंस आपको बता सकूं, ठीक है। इसकी डिटेल हम लोग नहीं करेंगे कि ये क्या है। तो पार शब्द की व्याख्या के हेतु आचार्य चक्रपाणि ने गो बलि वर्ध न्याय का प्रयोग यहाँ पर किया है। फिर बढ़ाता है त्रिस्कंद, याद रखिएगा त्रिस्कंद ही त्रिसूत्र है, त्रिस्कंद ही त्रिसूत्र है, याद रखिएगा, कुछ अलग नहीं होता है, ठीक है। त्रिसूत्र ही त्रिस्कंद है। और अष्टांग संग्रह मतलब वृद्ध वाग्भट ने त्रिस्कंद को ही स्कंद त्रय कहा है। अगर आप लोग गाइड पढ़ते हैं या कुछ बहुत से कोचिंग वगैरह में जो है ना स्कंद त्रय का मतलब कुछ और निकालते हैं, वहां पर अगर आप देखेंगे तो वो हेतु हेतु दोष द्रव्य ऐसा करके कुछ बोलते हैं, क्योंकि ये गाइड में दिया है फ्रंट पेज पे, परंतु ये गलत है। अष्टांग संग्रह ने ही त्रिस्कंद को बताया है और त्रिस्कंद का मतलब स्कंद त्रय ही है, ठीक है। मतलब ये भी हेतुलिंग औषधि ही है, कुछ अलग नहीं है, ठीक है। याद रखिएगा, गलती नहीं करनी है। स्कंद त्रय अष्टांग संग्रह ने बताया है, गाइड में गलत दिखाया है, उसको करेक्ट कर लीजिएगा। स्कंद त्रय ही त्रिस्कंद है और वही त्रिसूत्री है और इसका मतलब होता है हेतुलिंग औषध। नेक्स्ट हम देखते हैं आयु अमितम। इसको अगर इसका अन्वय करते हैं तो वर्ड बनता है अमित आयु। ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया कि अमित आयु वर्ड किसके लिए काम में लिया गया है, तो वो आचार्य भारद्वाज के लिए काम में लिया गया। अमित आयु, क्योंकि उनकी आयु की वृद्धि हो गई थी, तो अमित आयु कौन है? भारद्वाज। ऋषिभ्यो अनधिकम तच्च शंचसान अनवशेषयन, उन्होंने जैसा इंद्र से ज्ञान प्राप्त किया, अनधिकम मतलब ज्यादा भी नहीं बताया और कुछ अपने पास शेष भी नहीं रखा। एज इट इज उन्होंने जैसा ज्ञान इंद्र से प्राप्त किया वैसा ही उन्होंने ऋषियों को भी उसका उपदेश कर दिया।
नेक्स्ट आता है दीर्घम आयुष चिकीर्षंतु, दीर्घ आयु की इच्छा रखने वाले। वेद वर्धनम आयुष्य, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रेफरेंस बनता है। वेद वेद, जो वेद वर्धनम आयुष्य है वो आयुर्वेद के लिए कहा गया है। वेद, ऐसा कौन सा वेद है जो कि आयु वर्धन के लिए कहा गया है? वेद वर्धनम आयुष्य, आयु मत, आयु की वृद्धि के लिए कौन सा वेद है? आयुर्वेद। और रेफरेंस कहाँ है? चरक सूत्र एक। तो ये इंपॉर्टेंट रेफरेंस है, पूछ लेते हैं कई बार। नेक्स्ट हम देखते हैं जो ऋषि हैं उन्होंने क्या देखा? ज्ञान चक्षुषा, अपने ज्ञान चक्षुओं से क्या देखा कि जो छह द्रव्य हैं, सॉरी छह पदार्थ, सामान्य, विशेष, गुण, द्रव्य, कर्म एवं समवाय। ठीक है, तो ये आपने इनका सीक्वेंस याद रखना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप पदार्थ विज्ञान पढ़ते हैं तो वहां पर वैशेषिक दर्शन के अनुसार भी इसका सीक्वेंस आता है, और वो क्या है? द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय। ये सीक्वेंस है वैशेषिक दर्शन का। और वैशेषिक दर्शन के आचार्य कौन है? आचार्य कणाद। ठीक है, तो आचार्य कणाद या वैशेषिक दर्शन के अनुसार इसका सीक्वेंस है द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय। जबकि आचार्य चरक के अनुसार हम उसको एक ट्रिक बना सकते हैं। देखो हालांकि कोई बहुत अच्छी ट्रिक नहीं है, पर आप इसको बार बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। साबीगुद्रकस, ठीक है, शुरुआत में आपको अटपटा लगेगा, पर आप चार पांच बार इसको पढ़ेंगे तो आपको ये टंग पर चढ़ जाएगा। साविगुद्रकस, साविगुद्रकस, साविगुद्रकस ऐसे करके पढ़ेंगे तो मतलब सामान्य, विशेष, गुण, द्रव्य, कर्म और समवाय। तो ये चरक का सीक्वेंस है, यहाँ से बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर विमर्श में अगर है तो आप इसको टिक कर लीजिएगा कि आयुर्वेद अभाव को नहीं, पदार्थ नहीं मानता। ठीक है, आयुर्वेद जो है अभाव को पदार्थ नहीं मानता है। नेक्स्ट श्लोक नंबर थर्टी पे देखेंगे, षडभ्य, मतलब ये जो छह पदार्थ पढ़े, सर्वभूत अनुकंपया, वही बात आ गई, भूत मतलब प्राणी, अनुकंपा मतलब उन पर दया करने के लिए। ठीक है, फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो आचार्य पुनर्वसु हैं उनके छह स्टूडेंट्स हैं, छह, जबकि सुश्रुत के सात हैं, सॉरी धन्वंतरी के जो सुश्रुत आदि स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या सात है। वो मैं यहाँ पर नहीं बता रहा क्योंकि उससे कुछ कन्फ्यूजन यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। तो सबसे पहले आपने आचार्य पुनर्वसु के जो छह स्टूडेंट्स हैं उनके नाम याद करने हैं। कौन कौन है? अग्निवेश, भेल, कुछ बुक्स में इसको भेड़ भी लिखा है, जतुकर्ण, पाराशर, हारित, क्षारपाणी। ठीक है, तो इनके नाम आपने याद करने हैं। ये छह नाम एक साथ याद कर लीजिएगा। सुश्रुत का नाम हम अलग से याद करेंगे क्योंकि कई बार इनके नाम जो हैं वो मिक्स हो जाते हैं, इसलिए सबसे पहले आपने सिर्फ चरक के ही नाम याद करने हैं। <clears throat> नेक्स्ट है, इन छह में से भी सबसे पहले जो संहिता निर्माण की वो किसने की? अग्निवेशो। क्योंकि बुद्धि विशेष तत्रासीत न उपदेशांतरम, आचार्य ने तो सभी को समान ही उपदेश किया था। ठीक है, क्लास में हम देखते रहे कि सभी स्टूडेंट्स को बराबर ही टीचर्स ने पढ़ाया है, परंतु अग्निवेश की जो बुद्धि थी वो कुछ विशेष थी। ठीक है, कुछ प्रखर बुद्धि उनकी रही होगी, इसलिए तंत्रस्य कर्ता प्रथम, सबसे पहले तंत्र का जो निर्माण किसने किया? आचार्य अग्निवेश ने किया। ये तो अभवत। ठीक है, नेक्स्ट फिर ये जो twenty six, sorry, thirty six, thirty seven और थर्टी एट, इसको आप लोग सरफेसली पढ़ लीजिएगा, यहाँ से जनरली क्वेश्चन नहीं बनते, फिर भी थोड़ा सा इन्होंने अलंकारिक दृष्टि से इन्होंने यहाँ पर बताया कि जब अग्निवेश आदि जो आचार्य हैं उन्होंने अपनी अपनी संहिताओं को पढ़कर सुनाया अपने गुरु को, तब नभसी स्निग्ध गंभीर हो। जैसा हम देखते भी हैं कि जो है नभ माने आकाश के अंदर स्निग्ध गंभीर इस प्रकार के जो शब्द हैं उत्पन्न हुए, भूते उदीरिता शिवो वायु वै वो सर्वा भाभी, भाभी मतलब होता है किरणें, जैसे सूर्य की किरणें होती है ना ऐसे, उन्मिलिता दिशा, सभी दिशाओं के अंदर इस प्रकार की किरणें व्याप्त हो गई। शिव माने होते कल्याणकारक, तो कल्याणकारक शब्द वहां पर उत्पन्न है, कल्याण, कल, कल्याणकारक जो है वायु वहां से बहना शुरू हो रही है। तो ऐसा हम देखते भी हैं कि जैसे टीवी सीरियल्स पे देखते हैं कि कोई अच्छा काम कर रहा है तो ऊपर से जो देवता हैं वो आके उन पर फूलों की वर्षा कर रहे हैं, पुष्प वर्षा कर रहे हैं। तो ऐसे ही निपेतु स जलाश्चैव, निपेतु मतलब गिरा रहे हैं, स जलाश्चैव दिव्या कुसुम वृष्ट है, कुसुम माने होता है पुष्प, फूल, तो ऊपर से देवता जो है पुष्प गिरा रहे हैं, या स जलाश्चैव दिव्या, दिव्य कुसुम गिरा रहे हैं, या स जला मतलब जल के साथ। तो ये एक आलंकारिक उन्होंने इसको रूप दिया है। तो यहाँ सरफेसली आप इसको देख लीजिएगा, जनरली एग्जाम पर्पज के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि ज्ञान देवता जो है, ज्ञान देवता कितने हैं? ज्ञान देवता होते हैं आठ। इस जो इस श्लोक का जो आधा टुकड़ा है इसको हमेशा आपने पूरा एक साथ ही पढ़ना है, हिंदी में याद करने की कोशिश भी मत करना। जब भी पढ़ना है कैसे पढ़ना है? बुद्धि सिद्धि स्मृति मेधा धृति कीर्ति क्षमा दया। बार बार इसको पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा। बुद्धि सिद्धि स्मृति मेधा धृति कीर्ति क्षमा दया, बार बार इसको पढ़िएगा याद हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आठ ज्ञान देवता हैं, क्योंकि कई बार क्वेश्चन बनता है ना तो वहां पूछ लेते हैं कि निम्न में से कौन सा ज्ञान देवता नहीं है, तो वो तभी आप कर पाएंगे जब आपको ये एग्जैक्ट याद होगा, वरना नहीं याद होगा। फिर आप तुक्का लगाएंगे और आयुर्वेद में तुक्के जनरली नहीं लगते हैं। आप एक क्वेश्चन सही कर देंगे तो पांच गलत कर देंगे। नेक्स्ट ये बड़ा ही फेमस कोटेशन है, सभी को याद होता है, हिता हितम सुखम दुखम आयुस्तस्य हिताहितम मानम च तच्च यत्रोक्तम आयुर्वेद स उच्यते। मैं इसकी डिटेल नहीं करूंगा, ठीक है, ये आयुर्वेद की परिभाषा है, ठीक है, इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रेफरेंस है, सभी को याद रहता है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये कहाँ बताया है, चरक सूत्र अध्याय एक में।
फिर हम लोग अष्टांग आयुर्वेद की कुछ बातें करते हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट है। आचार्य चरक ने अष्टांग आयुर्वेद कहाँ बताया? Charak Sutra sthana 30 में, ध्यान रखिएगा। अष्टांग आयुर्वेद चरक सूत्र, जो Charak Sutra 30 में आचार्य ने वर्णन किया, जबकि आचार्य सुश्रुत ने फर्स्ट चैप्टर में ही बताया सूत्र स्थान के। आचार्य चरक ने अष्टांग आयुर्वेद बताया लास्ट चैप्टर में सूत्र स्थान के, जबकि सुश्रुत ने बताया फर्स्ट चैप्टर में। तो हम यहाँ सीक्वेंस देखते हैं अष्टांग आयुर्वेद का। आचार्य चरक के अनुसार क्या है, सबसे पहले क्योंकि चरक जो है वो काय चिकित्सा प्रधान ग्रंथ है, इसलिए काय चिकित्सा। नेक्स्ट हो गया शालाक्य, थर्ड पे डाला शल्य, ठीक है, चौथे पे डाला विषगर वैरोधिक प्रशमन, यही क्या है, अगत तंत्र है ना, अगत तंत्र। विषगर वैरोधिक प्रशमन ही अगत तंत्र है। भूत विद्या, कौमार भृत्य, देखो याद करने से कर सकते हैं, पंच महाभूत ऐसा करके ना पांचवें नंबर पे आता है, इसका सीक्वेंस जरूर देखना, कम से कम चरक सुश्रुत का तो आपको सीक्वेंस याद होना चाहिए। कौमार भृत्य छठे नंबर पे है, सातवें पे रसायन और जो आठवें पे आ गया वाजीकरण, तो ये ध्यान रहता है। फिर हम देखते हैं सुश्रुत का, क्योंकि जो सुश्रुत संहिता है वो शल्य प्रधान ग्रंथ है, इसलिए सबसे पहले है शल्य, सेकंड पर डाला शालाक्य और थर्ड पर डाल दिया काय चिकित्सा। चौथे पे है भूत विद्या, जबकि चरक ने भूत विद्या डाली थी पांचवें नंबर पे, तो यहाँ चौथे नंबर पे है। पांचवें पे है कौमार भृत्य, फिर हो गया अगद तंत्र, जो कि चरक ने इसको बोला था विषकर वैरोधिक प्रशमन, फिर है रसायन और फिर हो गया वाजीकरण। नेक्स्ट है वाग्भट। देखो वाग्भट का अगर आप ये श्लोक याद कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, सिर्फ श्लोक नहीं है, सिर्फ आधी लाइन है, काय बाल ग्रह ऊर्ध्वांग शल्य दंष्ट्रा जरा वृषान। तो ये लाइन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि आचार्य ने यहाँ पर बहुत सारे उसके सिनोनिम्स बोले हैं, जैसे ग्रह रोग बोला उन्होंने ना, भूत विद्या के स्थान पर क्या बोला, ग्रह। ऊर्ध्वांग, शालाक्य के स्थान पर क्या बोला, ऊर्ध्वांग। अगतंत्र की जगह पे बोला दंष्ट्रा, ठीक है। रसायन की जगह क्या बोला, जरा चिकित्सा, और वाजीकरण के लिए बोल दिया वृष चिकित्सा। तो ये ये श्लोक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बहुत कठिन नहीं है। काय बाल ग्रह ऊर्ध्वांग शल्य दंष्ट्रा जरा वृषांग, तो इसको बार बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। यहाँ इंपॉर्टेंट क्या है कि अगत तंत्र के जो पर्याय हैं, चरक ने बोला इसको विषगर वैरोधिक प्रशमन, जबकि सुश्रुत आचार्य ने क्या बोला, अगद तंत्र। आचार्य वाग्भट बोलते हैं दंष्ट्रा, जबकि आचार्य चाणक्य इनको कौटिल्य भी कहते हैं ना, कौटिल्य, इन्होंने क्या बोला, जांगुली। नेक्स्ट हम हारित का सीक्वेंस देखते हैं, तो हारित ने भी ऑलमोस्ट जो सुश्रुत वाला है ना, कि जैसे सबसे पहले शल्य है, फिर शालाक्य है, फिर काय है, फिर बाल, अगद, भूत विद्या, रसायन वाजीकरण, इस प्रकार से बोला। थोड़ा सा सीक्वेंस, सीक्वेंस चेंज किया सुश्रुत से, बाकी सेम है। काश्यप देखते हैं तो काश्यप कौमार वृत्ति, मतलब बाल रोग प्रधान ग्रंथ, इसलिए इन्होंने कौमार वृत्ति को सबसे फर्स्ट नंबर पे रखा।
काश्यप भी अपने आप में इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इन्होंने कुछ इस पर गड़बड़ कर दी, जैसे कि सेकंड पे हो गया काय चिकित्सा, थर्ड पर हो गया शल्य, फिर शालाक्य, और इन्होंने विष बोला है, भूत विद्या हो गया, अगतंत्र बोल दिया, मतलब इन्होंने विष विषतंत्र भी बोल दिया और अगतंत्र भी बोल दिया, रसायन बोला, परंतु क्या नहीं बोला, वाजीकरण नहीं बोला। तो ये बाय मिस्टेक हो गया, मतलब विषतंत्र भी इन्होंने गलती से लिखा गया और अगतंत्र भी लिखा गया। पर ये जो क्वेश्चन बन गया ना, तो ये अच्छा क्वेश्चन बनता है कि इन्होंने वाजीकरण नहीं बोला, विषतंत्र को अगतंत्र ऐसा करके दो बार बोल दिया। नेक्स्ट है राज निघंटु, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, एक बार एग्जाम में पूछा गया था तो बहुत ही टफ क्वेश्चन ये बन गया था। राज निघंटु द्रव्यगुण प्रधान ग्रंथ है, ठीक है, निघंटु हम जानते भी हैं, और इसके जो लेखक हैं वो हैं नरहरि पंडित, ठीक है, नरहरि पंडित। तो जाहिर सी बात है द्रव्यगुण प्रधान ग्रंथ है तो फर्स्ट नंबर पे कौन है, द्रव्यगुण। सेकंड नंबर पे है रोग निदान। तो द्रव्यगुण और रोग निदान दोनों ही पहली बार किसी ने अगर इनको इंक्लूड किया है अष्टांग आयुर्वेद में तो वो है आचार्य नरहरि पंडित या राज निघंटु, क्योंकि द्रव्यगुण को किसी और ने नहीं माना, रोग निदान को भी किसी ने नहीं माना। नेक्स्ट है काय, शल्य, भूत विद्या, विषतंत्र, कौमार वृत्ति और रसायन, वाजीकरण इन्होंने भी नहीं माना है, ठीक है ना। तो इसको आप लोग एक कॉपी में या पेज में उतार लीजिएगा और फिर बाद में इसी में पेस्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट कहते हैं 42 पे, शरीर इंद्रिय सत्व आत्म संयोगो धारी जीवितम, ठीक है, ये आयु के लक्षण हैं, आयु के पर्याय हैं। शरीर इंद्रिय सत्व आत्म संयोगो, शरीर इंद्रिय, ठीक है, शरीर प्लस इंद्रिय प्लस सत्व, सत्व माने हो गया मन, आत्मा, इन सभी का संयोग क्या है, जीवन है। इसी का सिनोनिम्स है धारी, ठीक है, इसी का पर्याय क्या है, नित्यग, अनुबंध, ये सभी क्या है, आयु के पर्याय हैं। आयु के पर्याय हो गए अनुबंध, नित्यग, जीवन, धारी, ठीक है। फिर कहता है ये जो आयुर्वेद है, तस्य आयुषा पुण्यतमो वेदो, आयुर्वेद आयु के लिए सबसे पुण्यतम वेद है, पुण्यतम वेद। वेद विदाम मत, ऐसा कौन कहते हैं, वेदों को जानने वाले, वेद विदाम, वेदों को जानने वाले इस आयुर्वेद को आयु, आयु के लिए सबसे पुण्यतम वेद कहते हैं, क्योंकि वक्षते यत मनुष्याणाम, अगर इसको, इसका अगर हम लोग उपदेश मनुष्य को करते हैं तो ये कैसा होगा, लोकयो उभयो हितम, दोनों लोकों के लिए, मतलब इहलोक और सॉरी परलोक, ऐसा बोलते हुए हम व्यवहार के अंदर कि इस लोक में और परलोक दोनों के लिए ही हितकारक है आयुर्वेद, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है श्लोक नंबर 44। देखो ये चैप्टर वैसा इंपॉर्टेंट है, इसके लगभग सभी श्लोक इंपॉर्टेंट है, ये भी आप लोगों ने बड़ा अच्छे से याद किया होगा। सर्वदा सर्वभावानाम सामान्यम वृद्धि कारणम ह्रास हेतु विशेषश्च प्रवृत्ति उभयस्य तु। तो ये अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट रेफरेंस है कि सामान्य और विशेष के बारे में कहाँ चर्चा की आचार्य ने। तो सर्वदा सर्वभावानाम सामान्य वृद्धि कारणम, तो ये श्लोक आपको याद भी होगा। वृद्धि के संदर्भ में सामान्य है और ह्रास मतलब डिके, मतलब उसका लॉस हो रहा है, डिके हो रहा है, तो उसके लिए विशेष शब्द का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर आता है भावानाम। तो आचार्य चक्रपाणि ने भावानाम से क्या मतलब निकाला? द्रव्य गुण कर्म को ही भावानाम माना है आचार्य चक्रपाणि ने। सर्वदा सर्व भावानाम, भावानाम का मतलब हो गया द्रव्य गुण कर्म, ऐसा कौन बोलते हैं? आचार्य चक्रपाणि। प्रवृत्ति उभयस्य, तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत चीजें जो बड़े मतलब विद्वान होते हैं वो इस पर बड़ी डिटेल करते हैं, मैं आपको बड़ा शॉर्ट में बताऊंगा कि प्रवृत्ति उभयस्य तो मतलब उभय माने दोनों की प्रवृत्ति एक साथ होती है। ऐसा नहीं होगा कि एक वक्त में सामान्य है और एक वक्त में विशेष है, ऐसा नहीं होगा, दोनों की प्रवृत्ति एक साथ होती है। तो अगर कभी क्वेश्चन आता है प्रवृत्ति उभयस्य तो किसके लिए कहा गया है? सामान्य एवं विशेष के लिए। तो दोनों की मतलब अगर कोई चीज की अगर वृद्धि हो रही है तो उसी वक्त किसी दूसरे का वहां पर ह्रास भी हो रहा है, मतलब सामान्य और विशेष दोनों एक साथ होते हैं। जैसे अगर कफ की वृद्धि हो रही है तो इसका मतलब वहां पर उसी वक्त वात का क्षय भी हो रहा है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है, प्रवृत्ति उभयस्थितु, दोनों की प्रवृत्ति एक साथ होती है। यहाँ पर तर्क भाषा के अनुसार हम देखते हैं, तर्क भाषा के अनुसार एक लक्षण आता है, इसको आप लोग लिख लीजिएगा, अनुवृत्ति प्रत्यय हेतु सामान्यम। सामान्य का जो लक्षण है तर्क भाषा के अनुसार क्या है? अनुवृत्ति प्रत्यय हेतु सामान्यम, ठीक है। ये श्लोक आप याद रखिएगा। इसके दो भेद बताए उन्होंने, पर और अपर। हालांकि ये आचार्य चक्रपाणि ने जो है पर और अपर जो है ना ओज के भेद भी बोले हैं, परंतु ये तर्क भाषा के अनुसार सामान्य और विशेष दोनों के ही पर और अपर भी भेद बोले। सामान्य और विशेष के चक्रपाणि के अनुसार तीन भेद हैं, ये ध्यान रखिएगा, बड़े इंपॉर्टेंट है। द्रव्य गोचर, गुण गोचर एवं कर्म गोचर। द्रव्य गोचर, गुण गोचर एवं कर्म गोचर आचार्य चक्रपाणि के अनुसार सामान्य एवं विशेष के तीन भेद हैं। क्या है? सामान्य, सामान्यम एकत्व कर्म, जो सामान्य है वो उनमें एकता, मतलब जो है उनको सब कुछ जो है मतलब उनमें जो सिमिलैरिटी है वो शो करता है, जबकि विशेष पृथक करता है, ठीक है, उनको डिफ्रेंशिएट करता है विशेष।
तुल्यार्थता ही सामान्य, वही है, सामान्य जो है उनमें समानता को दिखाता है, जबकि विशेष क्या करता है, उसका विपर्य माने हो गया अपोजिट, विपर्य मतलब अपोजिट है, सामान्य का अपोजिट हो गया विशेष। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, तुल्यार्थता ही सामान्य मतलब उनमें सिमिलरिटी शो करता है, जबकि उनमें जो है जो जो अलग है, ठीक है, मतलब उनमें जो जो डिफरेंस है उसको जो शो करता है वो है विशेष। नेक्स्ट श्लोक नंबर 46 को देखते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट आता है। सत्व आत्मा शरीरम च त्रयम इत त्रिदंडवत। त्रिदंड क्या होते हैं? ठीक है, तो त्रिदंड ये रेफरेंस भी याद रखना है। तो त्रिदंड का रेफरेंस कहाँ आता है? चरक सूत्र एक में। तो सत्व आत्मा शरीर, सत्व आत्मा शरीर, इन्हें ही शरीर का त्रिदंड भी कहा गया है। और एक लाइन बनती है लोकस्तिष्ठति संयोगात तत्र सर्वम प्रतिष्ठितम। इस लाइन को दो बार अंडरलाइन कर लीजिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रेफरेंस है, और लिख लीजिएगा फोर। फोर मतलब किसके लिए कहा गया है? त्रिदंड के लिए। तो एग्जाम में क्या करते हैं, ये लाइन उठा के रख देते हैं, लोकस्तिष्ठति संयोगात तत्र सर्वम प्रतिष्ठितम, किसके लिए कहा गया है? तो ये लाइन त्रिदंड के लिए कही गई है। फिर नेक्स्ट है फोर्टी सेवंथ, स पुमांश्चेतनम तच्च तच्च अधिकरणम स्मृतम वेदस्य अस्य तदर्थम ही वेदोयम संप्रकाशित। ठीक है, तो ये जो अभी हम लोगों ने पढ़ा त्रिदंड से युक्त मनुष्य है, सत्व आत्मा शरीर से युक्त जो है, वही क्या है? पुरुष है, और वही क्या है? अधिकरण है। ठीक है, उसी पुरुष को अधिकरण भी कहा गया है। और उसी के लिए वेदस्य अस्ति, कौन सा वेद? या वेद मतलब आयुर्वेद, उसी पुरुष के लिए इस आयुर्वेद का प्रकाशन किया गया है या उपदेश किया गया है। नेक्स्ट है 48 पर खादिन्यात्मा, खादिनी, ये यण संधि है ना, तो आप लोगों को अगर संहिता पढ़नी है तो संधियों का बड़ा मतलब विशेष ध्यान रखना है। मैं कुछ क्लासेस के बाद में जो है संधियों पर भी एक जो है लेक्चर ले लूँगा। तो खादिनी प्लस आत्मा, खादिनी मतलब ख प्लस आदिनी, तो ख मतलब हो गया आकाश, आकाश आदि मतलब पंचमहाभूत। तो ऐसे ही ये नौ द्रव्य होते हैं। क्या क्या हैं? पंचमहाभूत हो गए, मन, काल, दिश, दिशा। ठीक है, तो मन प्लस ये मतलब पंचमहाभूत प्लस चार एक्स्ट्रा हो गए ना, आत्मा, मन, काल और दिशा, ऐसे करके ये नौ है टोटल। ये हो गए द्रव्य संग्रह। तो द्रव्य संग्रह से क्या मतलब होता है? कारण द्रव्य। सेंद्रियम चेतनम द्रव्यम, तो ये जो द्रव्य है ये किसके लिए आया? कार्य द्रव्य के लिए। निरिंद्रियम अचेतनम, ठीक है, अचेतन कौन से हैं? जो कि निरिंद्रिय हैं, जिसमें इंद्रियां नहीं हैं। तो ये वर्ड आता है सेंद्रिय। सेंद्रिय का मतलब क्या होता है? आत्मा व मन युक्त इंद्रियां, जो वर्ड आ रहा है ना सेंद्रिय, सेंद्रिय का मतलब होता है आत्मा प्लस मन युक्त इंद्रियां।
तो ये ध्यान रखिएगा, जो कारण द्रव्य हैं उनकी संख्या होती है नौ। पंच महाभूत, आत्मा, मन, काल और दिशा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कारण द्रव्य की संख्या होती है नौ। अभी इसका और भी आगे डिटेल आने वाली है, टेंशन मत लीजिएगा। नेक्स्ट हम यहाँ पर गुणों की बात करते हैं। सार्था गुर्वादयो बुद्धि प्रयत्नांता परादया गुणा प्रोक्ता। ठीक है, तो टोटल जो है आचार्य ने 41 गुण बताए हैं यहाँ पर ना, सार्था गुर्वादयो बुद्धि प्रयत्नांता परादय। तो इसको हम लोग देखते हैं तो यहाँ गुणों के जो है चार वर्गीकरण आचार्य ने किए कि पहला हो गया सार्था मतलब इंद्रिय गुण, ठीक है, सार्था ही इंद्रिय गुण है जो कि कितने हैं, पांच हैं। नेक्स्ट है गुरुवादि गुण जो कि शारीरिक गुण है या द्रव्य गुण भी है, शारीरिक गुण या गुरुवादि गुण, इनकी संख्या हो गई बीस। नेक्स्ट हो गए आध्यात्मिक गुण या आत्मगुण, इनकी संख्या होती है छह। और लास्ट में है परादि गुण या सामान्य गुण, इनकी संख्या होती है दस। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जिससे ना बहुत से जो पढ़ाने वाले हैं या बहुत से जो लोग हैं वो बोलते हैं कि सामान्य गुण ही परादि गुण है, क्योंकि ये इस विमर्श के अंदर परादि गुण सामान्य गुण का सिनोनिम डाल दिया है। पर जब आप चक्रपाणि टीका पढ़ेंगे तो मालूम चलेगा कि सामान्य गुण गुरुवादी एवं परादि दोनों के लिए ही प्रयुक्त हुआ है। ठीक है, तो बहुत सी बार क्या ना कि विमर्श पढ़ के हम लोग गलती कर बैठते हैं, तो उसको कंफर्म करिए, कर लीजिएगा। मैं मैक्सिमम कोशिश करूंगा जहाँ जहाँ पर गलतियां हैं या जो भी कुछ करेक्ट हुआ मैं वो साथ के साथ आपको सही करवा दूंगा। बहुत से जो गाइड वगैरह में देखेंगे ना, वहाँ पर भी परादि गुण को ही सामान्य गुण बोला है, मैं इसको करेक्ट करवाता हूँ अभी। नेक्स्ट है, इसलिए कितने गुण हो गए, इंद्रिय गुण हो गए पांच, द्रव्य गुण हो गए बीस, आध्यात्मिक गुण हो गए छह और सामान्य गुण हो गए दस, मतलब परादि गुण, इसको परादि लिख लेना। तो ऐसे टोटल गुण हो गए इकतालीस। तो यहां आपने देखना है कि सार्था ही वैशेषिक गुण भी हैं। ठीक है, सार्था को ही वैशेषिक गुण कहा किसने, आचार्य चक्रपाणि ने। गुरुवादी गुण को शारीर गुण कहा किसने, आचार्य गंगाधर राय। उनका बुक का नाम क्या था, टीका का नाम था जल्प कल्प तरु, ध्यान रखना है ना। तो आचार्य गंगाधर ने गुरुवादी गुण को कहा शारीरिक गुण। सामान्य गुण की बात करते हैं तो परवादी सॉरी परादि एवं गुरुवादी दोनों ही सामान्य गुण कहे गए हैं आचार्य चक्रपाणि के अनुसार, तो इसमें गलती नहीं करनी, सामान्य गुण दोनों ही हैं। फिर हम लोग देखते हैं 49 पर प्रयत्नादि कर्म चेष्टितम उच्यते। ठीक है, प्रयत्नादि कर्म, हम लोग कुछ भी प्रयत्न करते हैं, प्रयास करते हैं, वही क्या है, चेष्टा ही तो है। तो प्रयत्नादि कर्म चेष्टितम उच्यते।
फिर हम बात करते हैं कि समवाय किस प्रकार का भाव है। तो समवायो, समवाय जो पदार्थ पढ़ा हम लोगों ने, समवायो अपृथक भाव, मतलब आप उसको अलग नहीं कर सकते, अपृथक भाव। समवायो अपृथक भावो भूम्यादि नाम, मतलब वही महाभूत हैं, गुण ही मतलब, और ये कैसा होता है, नित्य होता है, गोला कर लीजिएगा नित्य को। समवायो अपृथक भाव है और ये नित्य है, यत्र ही द्रव्यम ना तत्र अनित्य गुण, कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप नित्य को याद रखिएगा कि नित्य होता है समवाय और ये अपृथक भाव है, इसको आप उससे अलग नहीं कर सकते, अगर अलग करने का प्रयास करेंगे तो उसका नाश हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं द्रव्य के लक्षण देखते हैं ना, तो द्रव्य के लक्षण क्या है, यत्राश्रिता कर्म गुणा, मतलब जहां पर कर्म एवं गुण दोनों आश्रित होते हैं। देखिएगा यहाँ से ना क्वेश्चन बड़ा घुमा घुमा के आजकल हिंदी में पूछने लगे हैं। तो जहां पर कर्म एवं गुण दोनों आश्रित हैं वही क्या है, द्रव्य है। यत्राश्रिता मतलब दोनों को जो आश्रय प्रदान कर रहा है, कारणम समवायी, और ये भी समवायी कारण है, ठीक है। तद्द्रव्यम, जहां पर समवायी रूप से कर्म एवं गुण दोनों आश्रित हैं वही द्रव्य है। इसके अगर हम लोग आचार्य सुश्रुत के अनुसार परिभाषा देखते हैं तो क्या है, क्रिया गुणवत समवाय कारणम द्रव्यम, सेम लाइन है, ठीक है। फिर हम देखते हैं रसादिनाम पंचानाम भूतानाम, मतलब पांचों महाभूत हैं, रस वगैरह हैं, ठीक है। इनका जो आश्रय भूत है वो कौन है, द्रव्य, मतलब जितने पंच महाभूत हैं ये रस आदि जित-, जितने भी द्रव्य मतलब भाव हैं उन सभी का जो आश्रय है वो कौन है, द्रव्य है। ऐसा कौन कहते हैं, आचार्य भाव प्रकाश। फिर यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट बात है, इसको आप लिख लीजिएगा। अभी जस्ट थोड़े दिन पहले जो एम्स में जो एग्जाम हुआ वहाँ से यहाँ से इस पर क्वेश्चन पूछे गए थे कि दो कैटेगरी बनाई गई है, मूर्त द्रव्य एवं अमूर्त द्रव्य, ठीक है। तो मूर्त द्रव्य कौन से, जिसे हम जानते हैं, पृथ्वी, गंध जो है मूर्त द्रव्य हो गया, इसको आप लिख लीजिएगा, साफ साफ लिखना कॉपी के अंदर। जल रस के लिए हो गया, तेज रूप के लिए है, वायु स्पर्श, ठीक है। तो ये हमें मालूम है ये मूर्त द्रव्य है। मन भी मूर्त है, ठीक है, इसको टिक कर लीजिएगा। परत्व, अपरत्व एवं गुरुवादी गुण, ठीक है। तो इस बार जो क्वेश्चन पूछा गया था तो वो परत्व से पूछा गया था कि परत्व अपरत्व कैसे हैं, तो ये मूर्त द्रव्य हैं और गुरुवादी गुण भी मूर्त हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अमूर्त द्रव्य कौन से हैं, तो ये हो गए आकाश, मतलब शब्द के लिए। पंचमहाभूत में मैक्सिमम चार तो ऊपर आ गए, केवल आकाश ही जो है वो अमूर्त है। बुद्धि, सुख, दुख, इच्छा, द्वेष, प्रयत्न, काल, दिशा, आत्मा, धर्म, अधर्म, भावना या संस, मतलब भावना को संस्कार कहते हैं, ठीक है। तो अगर आपने मूर्त याद कर लिए तो अमूर्त तो अपना आप, अपने आप ही आ जाएंगे ना, और सब इंपॉर्टेंट मतलब ऐसा नहीं है, एक बार पढ़ने में समझ में आते हैं कि हाँ ये मूर्त हो सकते हैं, अमूर्त हो सकते हैं, आप अपना लॉजिक यहाँ पर लगा सकते हैं।
नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है भागा सिद्ध न्याय। ये जो भागा सिद्ध न्याय है वो किसके लिए है? गुण के संदर्भ में बताया आचार्य ने ना, भागा सिद्ध न्याय गुण के संदर्भ में बताया है। नेक्स्ट है 51 ना, समवायि तो निश्चेष्टा कारणम गुणा। निश्चेष्ट मतलब जो चेष्टा रहित है, याद रखिएगा चेष्टा रहित कौन होता है? गुण। समवायि तो ये भी है परंतु ये निश्चेष्टा है, ठीक है। फिर हम देखते हैं तर्क संग्रह। तर्क संग्रह कौन है? तर्क संग्रह के लेखक हैं अन्नम भट्ट, आचार्य अन्नम भट्ट। उन्होंने 24 प्रकार के गुण बताए हैं, याद रखिएगा। और आचार्य भाव प्रकाश ने 16 विशेष गुणों का वर्णन किया। 16 विशेष गुण है ये, तो पूछ लेगा अगर आचार्य भाव प्रकाश ने विशेष कितने गुण बताए तो हैं 16। और तर्क संग्रह लेखक हैं अन्नम भट्ट, इन्होंने बताए 24 गुण। यहाँ एक बात और आपको देखने में है कि आचार्य चक्रपाणि ने ना कुछ वर्ड्स पर बड़ा फोकस किया कि समवायी में छोटी अगर ई की मात्रा आ रही है तो वो द्रव्य के लिए आ रही है, और अगर वो बड़ी ई की मात्रा आ रही है तो वो गुण के संदर्भ में, जैसे अभी यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा है ना समवायी में, तो वो आ रही है गुण के लिए, और छोटे ई की मात्रा थी तो वो द्रव्य के लिए थी। आपने इसका डिटेल नहीं करना, सिर्फ इतना याद रखना है छोटी बड़ी ई की मात्रा कहाँ कहाँ पे है, तो बड़े ई की मात्रा गुण में है, छोटे ई की मात्रा द्रव्य में है। नेक्स्ट अगर आप याद करने के हिसाब से बड़े इंपॉर्टेंट आ जाता है यहाँ पर ना, कर्मण्य गुण, ठीक है। तो कर्मण्य गुण किसने बताए? आचार्य भदंत नागार्जुन ने बताए, और इनकी संख्या है 10। और इस ग्रंथ का नाम है रस वैशेषिक। रस वैशेषिक लेखक हो गए भदंत नागार्जुन, ठीक है। और ये 10 क्या क्या हैं? शीत उष्ण, स्निग्ध रुक्ष, विशद पिच्छिल, गुरु लघु। तो यहाँ तक तो सब कुछ मतलब एक का एक का दूसरा वाला जो अपोजिट है, जैसे गुरु का लघु अपोजिट है, विशद का पिच्छिल है, स्निग्ध का रुक्ष है, शीत का उष्ण है, परंतु मृदु और तीक्ष्ण कुछ अलग हैं, मतलब ये एक दूसरे के अपोजिट नहीं होते, क्योंकि मृदु का तो तीक्ष्ण हो गया, सॉरी मृदु का तो जो है वो कठिन हो गया, और तीक्ष्ण का जो है वो मंद होता है। तो यहाँ पर देखना है तो कर्मण्य गुण जो है वो आचार्य भदंत नागार्जुन ने बताया, और इनकी संख्या होती है 10। 52 संयोग हम पढ़ते हैं कर्म के लिए ना, संयोगे च विभागे च कारणम द्रव्यम आश्रितम, और ये भी द्रव्य के आश्रित होता है, हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। संयोग और विभाग में कारण है, याद रखना। क्वेश्चन हिंदी में बड़ा कठिन बनता है कि जब बनेगा ना तो लैंग्वेज से घुमा देते हैं कि कौन सा निम्न में से कौन सा जो है वो संयोग और विभाग के लिए रेस्पॉन्सिबल है, तो आंसर जाएगा कर्म। कर्तव्य से क्रियाकर्म तो कभी नहीं पूछेगा। कर्म न अन्यत अपेक्षित, इसको गोला कर लीजिएगा, न अन्यत अपेक्षित किसके लिए कहा गया, फोर करके लिखना, कर्म के लिए। मतलब कर्म किसी अन्य की अपेक्षा नहीं करता, न अन्यद अपेक्षते, दीर्घ संधि होगी ना, न प्लस अन्यद अपेक्षते, यहाँ विसर्ग था, सॉरी हलंत है, प्लस अपेक्षते, तो कर्म न अन्यद अपेक्षते। आगे कहता है इति उक्तम कारणम, ठीक है, तो ये बड़ा अच्छी लाइन है। ये जो कारण शब्द है यहाँ पर किसके लिए आया है, षड पदार्थों के लिए आया है। कारण शब्द का प्रयोग षड पदार्थों के लिए हुआ है। 53 श्लोक पे आ जाइएगा, इंपॉर्टेंट है। धातु साम्य क्रिया च उक्ता, योगी गुण संधि ना, च प्लस उक्ता, धातु साम्य क्रिया च उक्ता तंत्रस्य अस्य, योगी दीर्घ संधि ना, तंत्रस्य अस्य प्रयोजनम। तो तंत्र का प्रयोजन कहाँ बताया आचार्य ने, चरक सूत्र एक में, याद रखना तंत्र का प्रयोजन है चरक सूत्र एक में, जबकि आयुर्वेद का प्रयोजन कहाँ बताया, चरक सूत्र तीस में, याद रखना है। तंत्र का प्रयोजन चरक सूत्र एक, आयुर्वेद का प्रयोजन चरक सूत्र तीस में। <clears throat> नेक्स्ट है श्लोक नंबर 54। काल बुद्धि इंद्रियार्थानाम योगो मिथ्या न चाहती च द्वयाश्रयण, मतलब काल बुद्धि और इंद्रिय इनका हीन योग, मिथ्या योग और अतियोग, ये त्रिविधो हेतु मतलब हो गया हीन योग, मिथ्या योग और अतियोग, याद रखना। द्वयाश्रयणा मतलब व्याधि के दो आश्रय हैं, कौन कौन, शरीर एवं मन, ठीक है। तो काल बुद्धि और इंद्रिय इनका अतियोग या मिथ्या योग और अयोग, ये जो है त्रिविधो हेतु संग्रह कहा गया है। फिर हम लोग इन सभी जितने भी हैं कोशिश करते हैं कि, मैंने कोशिश की है कि इन सभी को एक जगह एक पेज पे समाहित किया जाए, कुछ बच जाएंगे उनको हम लोग आगे लिख लेंगे। जैसे त्रिसूत्र मतलब जो तीन तीन के जो पेयर्स हैं, मतलब जो है, मतलब जो समाहार है तीन तीन का, वो मैंने कोशिश की है कि उनको सबको एक जगह पर नोट किया जाए, तो आप लोग इसे एक पेज पर नोट कर सकते हैं। त्रिसूत्र हो गया, त्रिस्कंद, हेतु लिंग औषध, स्कंद त्रय अष्टांग संग्रह के अनुसार हेतु लिंग औषध, याद रखना गलती नहीं करनी है, अष्टांग संग्रह नहीं बोला स्कंद त्रय। त्रिदंड, सत्व आत्मा शरीर, त्रिविध हेतु संग्रह, काल बुद्धि इंद्रियार्थ, इन तीनों का अयोग अतियोग मिथ्यायोग, जस्ट अभी हम लोगों ने पढ़ा इसके बारे में। त्रिविध ज्ञान संग्रह क्या हो गया, आप्तोपदेश प्रत्यक्ष अनुमान, यह है त्रिविध ज्ञान संग्रह। त्रिविध बौद्ध संग्रह क्या है, रोग की प्रकृति, समुत्थान एवं अधिष्ठान, ये हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं चैप्टर्स के अंदर। फिर त्रिएष्णा के बारे में बात करते हैं। त्रिएष्णा ये चरक सूत्र चैप्टर नंबर इलेवेंथ में आएगा ना, चरक सूत्र इलेवेंथ के अंदर।
इलेवन ना, इलेवन। प्राणेशना, धनेशना और परलोकेशना, ये कौन सी संधि होगी? प्राण प्लस एशना ना, ये होगी वृद्धि संधि। प्राणेशना, धनेशना, परलोकेशना चरक के अनुसार। प्राणेशना, धनेशना और धर्म एशना, ये हो गया आचार्य भेल के अनुसार। फिर है पुत्रेशना, वित्तेशना, वित्त माने धन, तो ये सब सेम सेम ही है ना, वित्त को धन भी बोल सकते हैं, और परलोक को लोक बोल दिया, लोकेशना ये किसने बोला? बृहद आरण्यक उपनिषद के अंदर, बृहद आरण्यक उपनिषद में ऐसा बोला है। नेक्स्ट है त्रिस्थूण या त्रिस्तंभ, एक ही बात है, त्रिस्थूण ही त्रिस्तंभ है, वात पित्त कफ। फिर है त्रय उपस्तंभ, ये भी अलग अलग आचार्यों के अनुसार अलग अलग है। आहार, स्वप्न और ब्रह्मचर्य। देखो हम लोग बहुत से बच्चे जो है गलती करते हैं यहाँ पर, उसको वो लोग यहाँ पर निद्रा लिखते हैं, पर निद्रा किसी भी आचार्य ने नहीं बोला है। आहार है, स्वप्न है और ब्रह्मचर्य है। अष्टांग संग्रह के अनुसार आहार, स्वप्न, अब्रह्मचर्य। अष्टांग हृदय के अनुसार आहार, शयन, अब्रह्मचर्य। नेक्स्ट है त्रिवर्ग, धर्म, अर्थ, काम। चतुर्वर्ग क्या हो जाएगा? त्रिवर्ग प्लस मोक्ष। नेक्स्ट है त्रिविध बल, सहज, कालज और युक्तिकृत। त्रिविध रोग मार्ग की बात करते हैं तो शाखा ये हो गया बाह्य, मर्म अस्थि संधि ये हो गया मध्यम, और कोष्ठ हो गया आभ्यंतर। तो शाखा, मर्म अस्थि संधि और कोष्ठ, ऐसे ये त्रिविध रोग मार्ग होते हैं। ठीक है, तो इनको आप लोग एक किसी पेज पर नोट कर सकते हैं और एक इसको अपनी जो चरक संहिता है उसके बीच में कहीं पेस्ट कर लीजिए।